हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका rg smart class में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम Railway Ntpc परीक्षा 2019 के लिए सामान्य अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर डिस्कस करेंगे। फ्रेंड, अगर आप इस सीरीज़ के पहले के वीडियो देखना चाहते हैं तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में जाके उनके लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पे जाके आप उन वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप इन वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड, आज का पहला क्वेश्चन है कि भारत में डाक सेवा की शुरुआत कब की गई? तो भारत में डाक सेवा की शुरुआत की गई है सन 1837 में। लॉर्ड डलहौजी के समय जो है इसकी शुरुआत की गई। भारतीय रेलवे और डाक सेवा ये दोनों की शुरुआत जो है लॉर्ड डलहौजी के समय की गई है। तो याद रखेंगे, भारत में डाक सेवा की शुरुआत की गई है कब? सन 1837 में। अगला प्रश्न है, भारतीय डाक विभाग की स्थापना कब की गई? तो भारतीय डाक विभाग की स्थापना की गई है सन 1854 में। अगला प्रश्न है, सर्वप्रथम डाक टिकट कहाँ जारी किया गया? तो सर्वप्रथम डाक टिकट जारी किया गया है 1852 में कराची में। और अगर पूछा जाए कि भारत में जो सबसे पहले प्लेटफॉर्म टिकट है वो कहाँ जारी किया गया, तो वो जारी किया गया है लाहौर में। अगला प्रश्न है, भारत की पहली हवाई डाक सेवा की शुरुआत कब की गई? तो भारत की जो पहली हवाई डाक सेवा है इसकी शुरुआत की गई है 18 फरवरी 1911 को इलाहाबाद से नैनी के मध्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पिनकोड व्यवस्था की शुरुआत कब की गई? तो भारत में पिनकोड व्यवस्था की शुरुआत की गई है 15 अगस्त सन 1872 को। अगला प्रश्न है, भारत में रेल डाक सेवा की शुरुआत कब की गई? तो भारत में रेल डाक सेवा की शुरुआत की गई है सन 1863 में। अगला प्रश्न है, भारत में स्पीड पोस्ट सेवा की शुरुआत कब की गई? तो भारत में स्पीड पोस्ट जो सेवा है इसकी शुरुआत की गई है सन 1986 में। अगला प्रश्न है, भारत में पहला डाकघर कहाँ स्थापित किया गया? तो भारत में पहला डाकघर स्थापित किया गया है सन 1727 में कोलकाता में। अगला प्रश्न है, भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत कब की गई? तो भारत में रेडियो प्रसारण की शुरुआत की गई है सन 1927 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना कब की गई? तो ऑल इंडिया रेडियो की स्थापना की गई है सन 1936 में। आज का अगला प्रश्न है, ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी कब किया गया? तो ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी किया गया सन 1957 में। अगला क्वेश्चन है, भारत में टेलीविज़न की शुरुआत कब की गई? तो भारत में टेलीविज़न की शुरुआत की गई है सन 1959 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेलीविज़न पर राष्ट्रीय प्रसारण की शुरुआत कब की गई? तो टेलीविज़न पर राष्ट्रीय प्रसारण की शुरुआत की गई है सन 1982 में।
अगला क्वेश्चन है, भारत में इंटरनेट की शुरुआत कब की गई? तो भारत में इंटरनेट की शुरुआत की गई है सन उन्नीस सौ पंचानवे में। अगला प्रश्न है, भारत की सबसे बड़ी समाचार एजेंसी, भारत की सबसे बड़ी जो समाचार एजेंसी है वो है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। अच्छा, अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित पहली फिल्म है। तो भारत में निर्मित पहली फिल्म है राजा हरिश्चंद्र, जिसका निर्माण जो है सन 1913 में किया गया था। और अगला प्रश्न है, भारत की पहली बोलती फिल्म है, तो ये है आलम आरा, जिसका निर्माण 1931 में किया गया था। यहाँ पे ध्यान देंगे कि जो 1913 में राजा हरिश्चंद्र मूवी जो है रिलीज़ की गई, तो ये भारत की जो है पहली मूवी थी, लेकिन ये मूक फिल्म थी, यानी कि इसमें जो वॉइस है, आवाज़ है, वो नहीं थी। और भारत की जो पहली बोलती फिल्म है यह है आलम आरा, जिसका निर्माण 1931 में किया गया और ये भारत की पहली बोलती फिल्म इसीलिए कहलाई। अगला प्रश्न है, भारत में निर्मित पहली अंग्रेजी फिल्म है। तो भारत में निर्मित जो पहली अंग्रेजी फिल्म है वो है नूरजहाँ। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न से सम्मानित होने वाले फिल्म जगत के पहले व्यक्ति। यहाँ पे भारत रत्न है, तो भारत रत्न से सम्मानित होने वाले जो फिल्म जगत के पहले व्यक्ति हैं वो हैं सत्यजीत रे। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार पाने वाली पहली फिल्म। तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार पाने वाली जो पहली फिल्म है यह है मिर्जा गालिब। फ्रेंड, अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा की सदस्य चुने जाने वाली पहली अभिनेत्री। तो राज्यसभा की सदस्य चुने जाने वाली जो पहली अभिनेत्री हैं ये हैं नरगिस। नरगिस वो पहली अभिनेत्री हैं जिनको राज्यसभा का जो सदस्य है वो मनोनीत किया गया। अगला क्वेश्चन है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार पाने वाली पहली अभिनेत्री। तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है ये पाने वाली जो अभिनेत्री हैं वो हैं देविका रानी। फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है दादा साहब फाल्के पुरस्कार, जो कि राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया जाता है। तो ये पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो पहली अभिनेत्री हैं वो हैं देविका रानी। और आप ध्यान रखेंगे जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार है ये जो है राष्ट्रपति के द्वारा पुरस्कार जो है दिया जाता है, और एक है दादा साहब फाल्के एकेडमी पुरस्कार, ठीक है, तो वो एक डिफरेंट जो है प्राइज़ है जो कि राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान नहीं किया जाता, वो अकेडमी जो है दादा साहब फाल्के उसके द्वारा दिया जाता है। आज का अगला प्रश्न है, ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत कब से की गई? तो ऑस्कर पुरस्कार की शुरुआत की गई है सन उन्नीस सौ उनतीस से, और ऑस्कर पुरस्कार को ही जो है एकेडमी अवार्ड भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। तो ऑस्कर पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो पहली भारतीय महिला हैं ये हैं भानु अथैया। और ये जो गांधी मूवी है उसमें कॉस्ट्यूम डिज़ाइनिंग के लिए जो है इनको ये पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बेस्ट कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर का अवार्ड जो है इनको दिया गया भानु अथैया को। और याद रखेंगे मूवी कौन सी मूवी है, गांधी। अगला प्रश्न है, गांधी फिल्म में गांधी की भूमिका किसके द्वारा निभाई गई? तो गांधी फिल्म में जो गांधी की भूमिका है ये जो है रिचर्ड एटनबरो के द्वारा की गई। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप जरूर याद रखिएगा। ये क्वेश्चन कई बार रेलवे की परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है।
अगला प्रश्न है, भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? तो भारत के पहले शिक्षा मंत्री जो थे वो थे अबुल कलाम आज़ाद। फ्रेंड, यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको ऑस्कर के बारे में एक दो पॉइंट और बताना चाहूँगा कि ऑस्कर जो है ये विश्व में फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है और ऑस्कर पाने वाली जो पहली महिला हैं वो हैं भानु अथैया और ऑस्कर जीतने वाले जो पहले पुरुष हैं वो हैं ए आर रहमान, जिनको स्लम डॉग मिलेनियर जो एक मूवी जो आई थी उसमें बेस्ट जो है ओरिजिनल स्कोर के लिए ऑस्कर पुरस्कार यानी कि अकेडमी अकेडमी अवार्ड से उनको सम्मानित किया गया। तो याद रखेंगे जो ऑस्कर है ये फिल्म जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है और एक है ग्रैमी अवार्ड जो कि संगीत जगत का सबसे बड़ा पुरस्कार है। तो जो ग्रैमी अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय हैं, याद रखिएगा उनका नाम, वो है पंडित रविशंकर। एक क्वेश्चन इससे और बनता है कि भारत के एकमात्र व्यक्ति जिन्होंने ऑस्कर और ग्रैमी दोनों अवार्ड जीते हुए हैं तो वो हैं ए आर रहमान। तो चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न मैंने आपको बताया कि भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे, तो ये थे अबुल कलाम आज़ाद। और आज का जो अगला प्रश्न है वो है कि भारत में प्रथम शिक्षा नीति कब जारी की गई? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। भारत में प्रथम शिक्षा जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति है ये कब जारी की गई? तो ये जारी की गई है सन 1968 में। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने शिक्षा में सुधार के लिए किस आयोग की स्थापना की? तो अंग्रेजों ने शिक्षा में सुधार के लिए हंटर आयोग की स्थापना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की स्थापना कब की गई? तो एनसीईआरटी की स्थापना की गई है सन 1961 में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब की गई? तो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत की गई है सन 1988 में। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है, शिक्षा में सुधार के लिए राधा कृष्णन आयोग की स्थापना कब की गई? तो राधा कृष्णन आयोग की स्थापना की गई है 1948 में। शिक्षा में सुधार के लिए जो पहला आयोग बनाया गया था वो था हंटर आयोग, लेकिन जो कि भारत स्वतंत्र होने से पहले बनाया गया था। और अगर पूछा जाए कि स्वतंत्रता के पश्चात पहला जो शिक्षा आयोग है वो कब जो है बनाया गया, तो बनाया गया 1948 में और इसका जो नाम था वो था राधा कृष्णन आयोग। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है 5 सितंबर को। डॉक्टर सर्वपल्ली जो राधाकृष्णन है उनका जन्मदिन है, तो इसको जो है राष्ट्रीय शिक्षक दिवस के नाम से हम जानते हैं। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जो शिक्षक दिवस है ये मनाया जाता है 5 अक्टूबर को। ध्यान दीजिएगा एक बार फिर से कि राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है 5 सितंबर को, जबकि अंतर्राष्ट्रीय शिक्षक दिवस है 5 अक्टूबर को। अगला प्रश्न है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा है ये कहा जाता है चार्ल्स वुड डिस्पैच को। और एक प्रश्न जो है और बनता है यहाँ से कि भारत में जो अंग्रेजी शिक्षा है तो उसको लागू करने के पीछे जो अनुशंसा की वो किसके द्वारा की गई? तो ये की गई थी लॉर्ड मैकाले के द्वारा।
अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय शिक्षा दिवस जो है ये मनाया जाता है 11 नवंबर को। तो आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है, भारत में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो भारत में जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है यह है एन एच फोर्टी फोर, जिसकी लंबाई है 3745 किलोमीटर। अब यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि अगर आप पुरानी बुक्स में पढ़ेंगे या फिर पुराने नोट्स में पढ़ेंगे तो उनमें एन एच सेवन दिया हुआ है। तो ये सही है कि भारत में जो सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग था वो था एन एच सेवन, लेकिन अभी अगर वर्तमान समय की बात करें तो वर्तमान समय में जो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है ये है एन एच फोर्टी फोर। ये जो है जम्मू, जम्मू कश्मीर से लेके और जो तमिलनाडु है उसको आपस में जो है वो कनेक्ट करता है और टोटल इसकी जो लंबाई है वो है 3745 किलोमीटर। आज का अगला प्रश्न है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है। तो भारत का जो सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है ये है एन एच फोर्टी सेवन ए और इसकी लंबाई जो है ये है 6 किलोमीटर और ये केरल में स्थित है। केरल में बेम्बानद झील है, आ, उसमें टापू जो है उस पर ये जो सबसे छोटा राष्ट्रीय राजमार्ग है एन एच फोर्टी सेवन ए ये वहाँ पे स्थित है। और ये जो बेम्बानद झील है ये ध्यान रखिएगा ये नौका दौड़ के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, भारत में सबसे अधिक पक्की सड़कों वाला राज्य। तो भारत में जो सबसे अधिक पक्की सड़कों वाला राज्य है ये है महाराष्ट्र। और फ्रेंड एक क्वेश्चन मैं आपको और बताना चाहूँगा केरल के बारे में कि केरल में एक शहर है जिसका नाम है कोच्चि। तो ये जो कोच्चि है ये पूर्व का वेनिस जो है इस नाम से भी प्रसिद्ध है। तो याद रखिएगा पूर्व का वेनिस जो है वो कहा जाता है किसे? वो कहा जाता है कोच्चि को। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक सड़कों का घनत्व किस राज्य में है? तो भारत में जो सर्वाधिक सड़कों का घनत्व है ये है गोवा में। ध्यान दीजिएगा, सर्वाधिक पक्की सड़कों वाला राज्य है महाराष्ट्र और सर्वाधिक सड़कों का जो घनत्व है ये है गोवा। अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे कम जो है पक्की सड़कें किस राज्य में है, यानी कि सर्वाधिक कच्ची सड़कों वाला राज्य, तो वो आपका आंसर जो होगा वो है ओडिशा। और सर्वाधिक सड़कों का जो घनत्व है वो कहाँ बताया मैंने आपको? गोवा। अगला प्रश्न है, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह। तो भारत का जो सबसे बड़ा बंदरगाह है ये है मुंबई। और मुंबई का जो बंदरगाह है इस पर जब वर्कलोड ज़्यादा बढ़ा तो फिर एक मुंबई के पास में नया बंदरगाह बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है न्हावा शेवा। जवाहरलाल नेहरू पत्तन इसका नाम दिया गया है। तो वर्तमान समय में सबसे बड़ा और सबसे व्यस्त जो बंदरगाह है वो है न्हावा शेवा मुंबई। तो आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है, भारत का सबसे गहरा बंदरगाह है। तो भारत का जो सबसे गहरा बंदरगाह है यह है विशाखापत्तनम, जो कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है। तो भारत का जो सबसे बड़ा कृत्रिम बंदरगाह है यह है चेन्नई, और चेन्नई में ही मरीना बीच स्थित है जो कि भारत का सबसे बड़ा बीच है।
अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष कब प्रदान किया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को प्रदान किया जाता है। अल्फ-, अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में जो है वो प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को नोबेल पुरस्कार जो है वो प्रदान किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, शांति का नोबेल पुरस्कार कहाँ प्रदान किया जाता है? तो जो शांति का नोबेल पुरस्कार है ये प्रदान किया जाता है नॉर्वे की राजधानी ओस्लो में, जबकि अन्य सभी जो नोबेल पुरस्कार हैं ये प्रदान किए जाते हैं स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में। अगला प्रश्न है, नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है? तो नोबेल जो पुरस्कार है ये छः क्षेत्रों में प्रदान किया जाता है। तो आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। आज का अगला प्रश्न है कि नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय हैं। तो नोबेल पुरस्कार पाने वाले जो पहले भारतीय हैं ये हैं रविन्द्रनाथ टैगोर। अगला क्वेश्चन है, नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला हैं। तो नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला हैं मदर टेरेसा। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय स्थित है न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ के अस्थायी सदस्य कितने हैं? तो संयुक्त राष्ट्र संघ के जो अस्थायी सदस्य देश हैं ये हैं 10। अगला क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम विद्युत सप्लाई की शुरुआत किस शहर में की गई? तो भारत में सर्वप्रथम विद्युत सप्लाई की शुरुआत जो है ये की गई है दार्जिलिंग में, और दार्जिलिंग जो है वेस्ट बंगाल में स्थित है। इसके पीछे का भी रीज़न है, जैसा कि आपको पता होगा कि उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ ग्यारह से पहले जो भारत की राजधानी थी वो कोलकाता हुआ करती थी अंग्रेज़ों के समय में। तो उस समय कोलकाता में लाइट जो है वो उपलब्ध कराने के लिए दार्जिलिंग में जो है वो पहला जो है प्लांट लगाया गया और यहाँ से जो है विद्युत सप्लाई जो है उसको कोलकाता तक जो है वो भेजा गया। तो यही रीज़न रहा कोलकाता की वजह से जो दार्जिलिंग है यहाँ पे सबसे पहले विद्युत सप्लाई शुरू हुई, क्योंकि ये हिल एरिया है, पानी से विद्युत सबसे पहले बनाई गई थी, जल विद्युत का इस्तेमाल किया गया था। तो ये रीज़न रहा दार्जिलिंग में सबसे पहला जो प्लांट है वो लगाने का। तो चलिए दार्जिलिंग के बारे में एक पॉइंट और जान लीजिए थोड़ा सा कि जो दार्जिलिंग है ये भारत में चाय की सबसे बड़ी मार्केट है। आपको पता होगा भारत में चाय के उत्पादन में असम जो है वो पहले स्थान पर है, और अगर प्रति हेक्टेयर की बात करें तो प्रति हेक्टेयर में पंजाब, सॉरी पश्चिम बंगाल जो है वो पहले स्थान पर है। और उसका जो सबसे बड़ा रीज़न है वो है दार्जिलिंग, क्योंकि ये सबसे बड़ी चाय की मार्केट है पूरे भारत की। और अगर पूछा जाए भारत में कॉफ़ी का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है तो वो है कर्नाटक। तो फ्रेंड, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जैसे ही कोई मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा तो अगर नोटिफिकेशन बेल पे आपने क्लिक किया, क्लिक किया हुआ है तो उसका नोटिफिकेशन आपको ज़रूर मिल जाएगा। तो आप ध्यान दीजिएगा कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और सब्सक्राइब करने के बाद में एक बेल आइकन बन के आएगा तो उसको प्रेस ज़रूर कर लें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को लाइक करें ताकि हम इस तरह के और वीडियोज़ बनाते रहें, और आप इस वीडियो को फेसबुक एवं व्हाट्सएप पर भी शेयर कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। तो देखते रहिए rg smart class. धन्यवाद।